जैसा कि हम स्पेसिफिकेशन देखेंगे Xtreme 125R की, तो इसके अंदर आपको एक्सेलरेशन 0 से 60 5.9 सेकंड में जाएगी ये आपको, तो बहुत बेहतरीन पिकअप इसके अंदर दिया गया है। इंजन डिस्प्लेसमेंट इसका 125 सीसी है, मैक्सिमम पावर 11.4 BHP 8250 RPM पे जाएगी। मैक्सिमम टॉर्क इसमें आपको 10.5 एन एम साढ़े छः हज़ार आर पी एम पे जाएगा। तो ये इसके अंदर बहुत ही बेहतरीन फीचर दिए गए, बहुत ही अच्छी स्पेसिफिकेशन है, जिससे कि गाड़ी आपकी एक बहुत ही पावरफुल बन जाती है। नेक्स्ट देखते हैं आपके इस, इसके अंदर और इसकी जो स्पेसिफिक है, स्पेसिफिकेशंस हैं। इसके अंदर ओवरऑल लेंथ इसमें आपके दो, दो हज़ार नौ आएगी आपको। ओवरऑल विड्थ इसकी आपकी सात सौ तिरानवे एन एम है और ओवरऑल हाइट इसकी आपकी एक हज़ार इक्यावन एन एम आएगी, एम एम आएगी। और व्हील बेस इसके अंदर है तेरह सौ उन्नीस एम एम का। सीट हाइट है आपकी गाड़ी की सात सौ चौरानवे एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस इसका एक सौ अस्सी एम एम है। तो टेल हाइट है आपकी eight point two N M M M है। और फ्यूल टैंक इसमें आपका आपका आता है दस लीटर का, फ्यूल टैंक टेन लीटर का है। और गाड़ी का जो वेट है आपकी, ये कर्व वेट आपकी एक सौ छत्तीस के जी इसमें कर्व वेट आएगा आपके। तो बहुत ही अच्छे फीचर, बहुत ही अच्छी चीज़ें इस गाड़ी के अंदर दी गई है। और सभी लोग इसको देखें और लाइक करें और इस गाड़ी का जो भी आपके हैं सबको सजेस्ट कर सकते हैं आप, क्योंकि सब्सक्राइब भी करें इस चैनल को, क्योंकि जैसा कि ये सारी चीज़ें आपको उप्पल हीरो नोएडा पे दिखाई जा रही हैं, बाइक के परफॉर्मेंस के लेके, बाइक को लेके, और बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन किया गया है एक हीरो के द्वारा। और हीरो ने 125 सीसी में बहुत ही बेहतरीन बाइक बनाई है।
हम बात कर लेते हैं फ्रंट लुक की। जैसा आप देख रहे हैं अलॉय व्हील है और इसका जो साइज़ है यानी कि जो इंच है सत्रह इंची यानी सेवनटीन इंची का जो इसका ब्रॉड साइज़ है। और आप देख सकते हैं ये जो डिस्प्लेट है जिस पे डिस्क ब्रेक जो हमारे चलते हैं, काफ़ी ज़्यादा इसका जो आकार है वो भी बहुत चौड़ा है, बड़ा है और इसकी जो चौड़ाई है वो भी बहुत प्यारी है, काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हो। और ये सिंगल चैनल एबीएस है जैसा आप देख पा रहे हैं। साथ में सॉकर पे रिफ्लेक्टर भी कंपनी ने दिया है जिससे दूर से पता चलेगा कि बाइक आ रही है। और उसके बाद में आप देखिए दोस्तों यहाँ पे जो इसका जो टायर का साइज़ है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले बात करेंगे कंपनी ने इसमें टायर जो है एमआरएफ के दिए हैं, आप देख सकते हो। और उसके बाद में साइज़ का अगर बात करें तो नब्बे नब्बे सत्रह नायलॉन ये दिया हुआ है कंपनी ने साइज़ इसमें टायर का। और अगर ग्रिप की बात करते हैं तो ग्रिप आप देखिए इसमें इस टाइप का ग्रिप है, काफ़ी अच्छा है। और एबीएस का स्टिकर इसमें लगा हुआ है। और साथ ही देखिए कैलिपर भी इस तरह का होने वाला है, कैलिपर इस तरह का होने वाला है। उसके बाद में ऊपर आप देखिए यहाँ पे इसका जो है मास्टर सिलेंडर भी इस तरह का होने वाला है, इस काफ़ी अच्छा है देखने में। और बात करें कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है तो कंपनी ने ध्यान रखते हुए किक भी इसमें एक इनबिल्ड किया हुआ है। और फुटरेस्ट आप देखिए इसमें काफ़ी ज़्यादा एलुमिनियम का ही देखने में लग रहा है, काफ़ी अच्छा है। और ये बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सेबल जो है एक ब्रेक पैडल दिया हुआ है कंपनी ने। और आप देख सकते हो कि दबाने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। और ये देखिए दोस्तों साइलेंसर है इसका, साइलेंसर भी काफ़ी ज़्यादा इसका मॉडिफाइड किया हुआ है कंपनी ने।
और मैं भी पीछे भी चलूँगा, अभी पीछे आपको साइलेंसर का जो हिस्सा है वो भी दिखाऊँगा। और साथ ही देखिए इंजन पे एक सेंसर भी लगा हुआ है। देखिए ये है इसका साइलेंसर का पीछे का हिस्सा ढोलकी, काफ़ी ज़्यादा ये भी छोटा एक स्पोर्टी लुक है, आप देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आप देखिए ये भी फुटरेस्ट है, ये भी सब एल्युमिनियम के ही ज़्यादातर इसके अंदर में जो पार्ट लगे हैं एल्युमिनियम के ही इसके अंदर में लगे हुए हैं, देखिए आप देख सकते हो। और उसके बाद में हम बात करते हैं पिछले टायर के बारे में, तो पिछला भी टायर आप देखिए इसमें काफ़ी ज़्यादा चौड़ा एम आर एफ का ही है, देखिए आप भी। और इसके बाद में हम साइज़ की बात करते हैं तो आप देखिए साइज़ इसका जो है ये देखिए 120 80 17 देख सकते हैं। और इसका जो ये भी काफ़ी ज़्यादा चौड़ा है एलोई इसका। और उसके बाद में आप देख सकते हैं इसके एलोई व्हील भी काफ़ी अच्छा है। और सिंगल एक्सल में है दोस्तों, इसमें सिंगल एक्सल जैसा कि भी मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप देखिए इसके अंदर में और बाइकों में हाफ एक्सल होता है, तो इसमें हाफ एक्सल नहीं सिंगल एक्सल है, जो कि मैकेनिकल से जुड़े हुए बंदे हैं वो जान सकते हैं कि इसमें क्या चीज़ है। और पीछे की लुक की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसका जो मड फ्लैप पीछे का जो मड गार्ड है काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है, साथ ही रिफ्लेक्टर भी आपको मिलता है। और इसके अंदर में आप देखिए काफ़ी ज़्यादा एक क्रोम के जो बोल्ट वगैरह होते हैं उसको कैप को कैप से उसको ढक दिया है, जिससे कि जंग वगैरह ना लगे और काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगे। और वाइब्रेशन ना होने के लिए काफ़ी अच्छी रॉड का इस्तेमाल किया हुआ है, मेटल भी बहुत अच्छा इस्तेमाल किया हुआ है इसमें, तो मुझे तो बहुत प्यारा लगा लुक इसका। और बात करते हैं पीछे का जो है आप देख सकते हो इसका टैल है, देख सकते हो ये इसमें नंबर प्लेट प्लेस करी जाती है, साथ ही इसमें नंबर प्लेट जैसे कि नंबर प्लेट पर रिफ्लेक्ट करने के लिए लाइट भी लगी है इसमें आप देख सकते हो। और एलईडी इंडिकेटर दिए हुए हैं कंपनी ने, जो कि बहुत प्यारा आप देख सकते हो लग रहा है ये। और हम आपको आगे लेकर चलते हैं, देखिए जैसे कि लेडीज़ कोई बैठती है पीछे राइडर पिलियन राइडर पे, तो उसके बाद में आप किसी लेडीज़ का कपड़ा कोई ना फंस जाए, साड़ी वगैरह सूट वगैरह ना फंस जाए, दुपट्टा, उसके लिए सेफ्टी का बहुत ज़्यादा कंपनी ने ध्यान दिया है। देखिए इसमें काफ़ी ज़्यादा कंपनी ने बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है इस बार, ताकि कंपनी का सेल्स भी बढ़े और लोगों का विश्वास भी जमे हीरो के ऊपर। देखिए ये देखिए हीरो ने लिखा भी है इसके बारे में, सारी चीज़ों के बारे में देखिए। और काफ़ी ज़्यादा एक मेरे को प्यारा लगा ये चीज़, सारी चीज़ें जहाँ तक है कि प्लास्टिक और एल्युमिनियम का भी इस्तेमाल किया गया है, एल्युमिनियम का ज़्यादातर इस्तेमाल इसमें किया गया है। और उसके बाद में देखते हैं दोस्तों इसकी चेन के बारे में। चेन भी दोस्तों इसकी बहुत ज़्यादा हैवी है, कंपनी ने इसको बहुत ज़्यादा हैवी करके चेन को इसमें फ़िट किया हुआ है देखिए। और देख सकते हैं ये भी एल्युमिनियम के ही हैं फुट पैड। साइड स्टैंड की बात करें तो साइड स्टैंड भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है बाइक में, तो काफ़ी अच्छी रोड का इस्तेमाल किया हुआ है, काफ़ी ज़्यादा लंबे रोड का इस्तेमाल किया हुआ है, आप देख सकते हो। साथ में एक छोटा सा फुट पैड भी लगाया है रबड़ का कि आराम से बाइक जो है स्टैंड हो जाए। बात करते हैं जिसमें इसमें गियर की, तो इसमें 5 गियर होते हैं, जिसमें कि आपकी जो है गाड़ी का जो नॉर्मल जो जैसे गियर डलते हैं वैसे ही है, जैसे कि पहला नीचे बाकी सब ऊपर डलेगा, लिफ्ट करना पड़ेगा। 5 गियर की बाइक है ये, और ये चीज़ें अभी आप देख सकते हो ये लिखी हुई हैं। और उसके बाद में हीरो की ब्रांडिंग आप देख ही सकते हो, मैग्नेट साइड में हीरो की ब्रांडिंग करके रखी हुई है कंपनी ने, बहुत अच्छा। देखिए आप उसके बाद में ये रिफ्लेक्टर भी लगा हुआ है फ्रंट पर। और उसके बाद में हम देखते हैं दोस्तों उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं सीट के बारे में। देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा प्यारा मुझे लगा, क्योंकि जो इसका जो पीछे का जो सीट है वो जो पिलियन राइडर के लिए भी बहुत ज़्यादा सेफ़ है, काफ़ी अच्छा लगा मुझे और बहुत ज़्यादा आरामदायक जो है कैजुअल सीट लगी मुझे बैठने। मैंने जब इसको दबाया तो बहुत ज़्यादा मैंने अच्छे से इसको फ़ील किया और उसके बाद में पिलियन राइडर का भी बहुत अच्छा लगा मुझे। अब इसके बारे में दोस्तों बात करते हैं कि इसका जो मीटर कंसोल है वो भी हम इसके बारे में बात करेंगे। तो मीटर कंसोल जैसे कि अभी आप देखिए मैं चाबी ऑन कर रहा हूँ, देखिए ऑन कर दिया मैंने चाबी। लेकिन दोस्तों अभी मैं आपको थोड़ी बहुत सारी जानकारी इसके अंदर मैं नहीं बताऊंगा। आप देखिए छोटी मोटी इसकी पर्टिकुलर मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको ज़्यादातर मैं बताऊंगा कि इसमें अंदर क्या-क्या चीज़ें फीचर ऐड करी हैं। देखिए जैसे कि नॉर्मली बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर में कंपनी ने ऐड करी हैं। पेट्रोल जैसे कि पता चल जाता है, इसके बाद में स्पीड वगैरह भी आपको मालूम चल जाता है इसमें कितनी बाइक कितनी स्पीड में, जैसे कितनी बाइक गियर में स्पीड में है, सारी चीज़ें टाइमिंग का पता चल जाता है। और उसके बाद में आप देख सकते हैं इसमें सिंबल उसका भी आ रहा है, एबीएस का सिंबल आ रहा है। बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर में कंपनी ने फीचर ऐड करी है। इस पर्टिकुलर एक मैं वीडियो बनाऊंगा मीटर के ऊपर। और ये हीरो की चाबी आप देख सकते हो, हीरो का लोगो आप देख सकते हो। और उसके बाद में आप देख सकते हैं ये है क्लच का लीवर। कुछ लोग कहते हैं कि बाइक में इतना क्लच लूज क्यों है, तो मैं आपको मैकेनिकल के हिसाब से बताऊं, अगर ये क्लच लूज नहीं होगा ना तो हर बाइक में ऐसा अगर नहीं होगा तो ये क्लच प्लेट बहुत जल्दी ख़राब होगी, जो कि मैं मैकेनिक भाइयों के लिए बता रहा हूँ, वो समझ सकते हैं इस चीज़ को देख के। तो ये चीज़ होती है, फ्री प्ले कंपनी छोड़ देती है ताकि ये लाइफ इसकी अच्छी रहे। रही बात इसमें जो है स्विच बार के बारे में, देखिए यहाँ से आपकी बाइक स्टार्ट भी होती है, बंद भी होती है, दोनों काम यहीं से होते हैं, किल स्विच वगैरह यहीं पर ये सब कुछ। और उसके बाद में हम इधर के साइड में आ जाते हैं। देखिए ये हज़ार्ड सिस्टम, ये इसका ही स्विच है, ये हज़ार्ड इंडिकेटर का ही है। और ये यहाँ पे जो है हाई बीम लो बीम का ही स्विच है, आप देख सकते हैं हेडलाइट का। और उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इंडिकेटर का स्विच है, राइट लेफ्ट का। और उसके बाद में हॉर्न का बटन है। देखिए अब आप देख सकते हो कि मैं हॉर्न का बटन दबाऊंगा, लेकिन इसमें ये देखिए इंडिकेटर का बटन मैंने जो है प्रेस किया, अब देखिए इंडिकेटर जल रहा है इसमें, ठीक है। हॉर्न का बटन मैं दबा रहा हूँ, आप देखिए हॉर्न दब रहा है यहाँ पे। हॉर्न की आवाज़ शायद आपको नहीं आ रही होगी क्योंकि मैं अभी इसमें वॉइस ओवर कर रहा हूँ। और ये बाइक मैंने स्टार्ट कर दी है, देखिए अब ये मैंने बाइक को स्टार्ट भी कर दी है और मैं हल्की सी इसमें स्पीड भी दे रहा हूँ। ये देखिए अब मैंने बाइक को अब जो है ऑफ़ कर दिया है यहाँ से। तो अब देखिए दोस्तों इसमें अब जो है अब क्या होगा, अब ये देखिए जो है आगे का इसका फ्रंट लुक देखिए आप इसका, ये इस तरह से जो है इसका डीआरएल है। और आगे देखेंगे तो इसमें प्रोजेक्ट लैंप है, आगे प्रोजेक्ट लैंप इसका लगा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा लुक आ रहा है इसका। और नंबर प्लेट प्लेस करने के लिए एक नंबर प्लेट का स्टैंड आपको यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि नंबर प्लेट आप यहाँ पे एक्सटेंड कर सकते हो, देखिए। और उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका क्या मतलब अलग ही लुक है। अब देख सकते हो शॉकर के ऊपर आते हैं, शॉकर पे आप देखिए काफ़ी ज़्यादा इसका हैवी है। जैसे कि मैंने और बाइकों में देखा है, एफजेड बाइकों में देखा, सेम मुझे लगता है कि एफजेड बाइक का जो शॉकर है वो इस्तेमाल इसमें किया गया। और साथ ही इसका जो हैंडल टी की प्लेट है ये इसमें एल्युमिनियम की यूज़ की गई है, मेटल वो लोहे का नहीं है, क्योंकि लोहे में क्या होता है कि जंक वगैरह लगता है तो बहुत भद्दा लगता है, ऑड लगता है। तो कंपनी ने ध्यान में रखते हुए इस बार कंपनी ने कुछ अलग से इसमें फीचर के मामले में ऐड किया है कि इसमें एल्युमिनियम की प्लेट देंगे, जिससे वाइब्रेशन की भी दिक्कत नहीं आएगी और जंक भी नहीं लगेगा और बाइक का लुक भी बना रहेगा। तो आप देख सकते हो कि ये इस तरह से ये लुक होने वाला है बाइक का। और ये साथ में एक टैंक के साइड में एक विंग्स दिया है कंपनी ने, देखिए जिस पे स्टिकर भी लगा है 125R का, ये विंग्स होने वाला है। और उसके बाद में आप लोगो भी देख सकते हैं। ये देखिए पेट्रोल का टैंक है और अभी चाबी से मैं खोल करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए थोड़ा सा दिखा दूंगा आपको तो पता चलेगा कैसा है ये। देखिए इस तरह से टैंक का जो है लॉक मैंने खोल दिया है और ये जो है इसका इनर फेस है, आप देखिए देख सकते हो। पेट्रोल भी पड़ा हुआ है थोड़ा बहुत स्टार्टिंग के मामले में, देखिए। उसके बाद में नॉर्मली जैसे हर बाइकों में लॉक करते हैं उसी तरह से लॉक होगा, लेकिन बहुत प्यारा है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा मेरे को अच्छा लगा ये। और देख सकते हो इस तरह से इसका लुक होने वाला है। अगर इसके साइड मिरर की बात करें दोस्तों तो साइड मिरर इसकी काफ़ी ज़्यादा इसकी हाइट लगी मुझे, कि जैसे कि अगर बाइक पे आप बैठते हो, राइड करते हो, तो आपको दूर दूर से पता चल जाएगा, साइड से दिख जाएगा बंदा कि कौन पीछे से आ रहा है, और काफ़ी ज़्यादा आप सेफ फील करोगे। और साथ में अगर पिलियन राइडर बैठा है तो उसको हैंग कर लेगा काफ़ी अच्छे से, इसको पकड़ लेगा। और देखो एग्रेसिव लुक आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है। उसके बाद में बात करते हैं यूएसबी चार्जर। उसके नीचे आप देखोगे यूएसबी चार्जर है कि थोड़ा बहुत सेफ जगह लगाया है कि कोई छेड़खानी नहीं करेगा। कंपनी वाले ने बहुत कुछ सोच समझ के इसको अच्छे से मॉडिफाइड किया हर एक चीज़ को। तो आप वहाँ पे मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हो, होल्डर लगा करके अच्छे से सारी चीज़ें आप काम कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। और बाकी आप देख सकते हो इसका जो है रियर लुक आप देख सकते हो, ये देखिए, देखिए दोस्तों कि मतलब, और इसमें आप देख सकते हो, हाँ, ये साइज से आप देख सकते हो, ये देखिए हॉर्न भी है, कंपनी ने सिंगल हॉर्न दिया है। और हाँ दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि एक ये मोनो शॉकर दिया हुआ है जो कि एडजस्टेबल है, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आप इसको यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। मेरे ख्याल से 7 जगह से इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। 7 सीट होती है, 7 सीट होती है जहाँ से इसको एडजस्ट कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। और ये बहुत कॉस्टली होता है, महंगा होता है, उसकी लाइफ कुछ ज़्यादा ही होती है, इस वजह से कंपनी ने सिंगल शॉकर दिया है। और आप देख सकते हो ये इसका इनर फेस है, आप देख सकते हो ये। और साइड में आप देख सकते हो ये 4 बोल्ट के साथ में आपको टेल खुल जाएगी। और इसके बाद में आप देखिए इनर इसका, इनर इसका इंटीरियर आप देख सकते हो आप ये इस तरह से।